ये श्रीकृष्णा दोस्तों क्रेशन सेवा चैनल में आप सभी का स्वागत है कैसे हैं आप सब आज मैं अपने काना जी की स्कीन केर रूटीन आपके शेयर करने जा रही हूँ तो मैं आपको बता दूँ कि आज मैं अपने काना जी को किस तरह से अपने काना जी की स्कीन की द को लाइक कीजिए और ज्यादा सी ज्यादा इसे शेयर कीजिए तो चलिए आईए वीडियो स्टार्ट करते हैं यह देखिए आप देख सकते हैं यह मैंने गुलाब जल ले लिया है यह गुलाब जल कॉटन की बॉल पे थोड़ा सा ले लेंगे इस तरह से और काना जी के जो भी फेस पे हम मेक अप करते हैं उसको पहले तो रिमूव करेंगे दिरे दिरे यह देखिए जिस तरह से मैं कर रही हूँ ऐसे आप भी करेंगे यह देखिए मैंने मैक अप रिमूव कर दिया है काना जी का जो भी एश्टर लगाती हूँ डेली का जो मैक अप करती हूँ उसको रिमूव कर दिया है मैंने और अब मैं चंदन ले लूँगी सबसे पहले मैं चंदन काना जी को चंदन लगाऊंगी जैसे हम लोग फेस पैक वागेरा लगाते हैं इस तरह से मैं काना जी को देखिए चंदन लगाऊंगी इस तरह से पूरी बोड़ी पे और हल्की हल्की उंगलियों से मसाज करेंगे ऐसे ध्यान रखिए कि आखों में काना जी के चंदन नहीं लगना चाहिए यह आप देख सकते हैं मैं बहुत हल्के हल्के हाथों से मसाज कर रही हूं इस तरह से आप पूरे बदल पे काना जी के चंदन की मसाज करेंगे यह दिखिए हल्के हल्के हाथों से पेरों में कर दिखिए हुआ दिखिए हैं अप्राइ यह देखिए हैं यह रगने यह देखिए कि यह कॉटन बॉल लेकर अब उससे पहले में चंदन को जो भी लगा रखा था मैंने चंदन उसको रिमूव करूंगी यह दिखिए है कि सारा चंदन दीरे दीरे हलके हाथों से आप सारा चंदन पहुच दी थी आप देखिए मैंने सारा चंदन पहुच दिया है कुटन बॉल से साफ कर दिया सारा और अब दही ले लेंगी यह देखिए मैंने दही ले लिया हुआ है आप देख सकते हैं अब काना जी के उपर में दही डालूंगी इस तरह से यह देखिए काना जी को दही से इसनान कराऊंगी में आपको पता है दही लगाने से काना जी की शाइनिंग वापस आती है हलके हलके हाथों से दही से मसाज करेंगे इस तरह से हलके हलके हाथों से काना जी की दही से मसाज करेंगे मैं यह हफ्ते में एक बार तो जरूर करती हूं जिससे काना जी की चमक वैसी की वैसी बनी रहे यह देखिए हमने दही लगा दिया है काना जी को और अब मैं सेहद लगाऊंगी यह दिख लिए मैंने काना जी को शहद लगा दिया है मैंने पतंजली का सहद लिया हुआ है आपके पास जो हो आप उसी से काना जी की इसके में क्लेन कर सकते हैं यह देखिए और आप देखेंगे अब मैं इसको थोड़ी देर मसाज करती रहूंगी शहद से आप देखेंगे काना जी की चमक कितनी अच्छी लगेगी आपको मिलकुक क्लेन हो जाएंगे इस तरह से आप भी काना जी कि स्केर कर सकते हैं और आप मैं इनको इसनान कराओंगी इसनान के बाद आप देखना और बताना कि मेरे काना जी साफ हो गए clean हो गए यह दिखिए मैंने काना जी को इस नान करा दिया है अब साफ कर दिया थाविल से और अब मैंने कपड़े पहनाऊंगी मैंने कापले आपको दिखा दू यह दिखिए काना जी कितने क्लीन हो गए हैं यह देखिए फेस इस तरह से आप भी अपने काना जी की सेवा कर सकते हैं दोस्तों तो मेरे यह काना जी का स्किन केर रूटिन आपको कैसा लगा है अगर आपको पसंद आई हो यह वीडियो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए जय श्री रादे